में केवल एक ही चीज़ होना चाहिए कि आपको डॉक्टर बनना है, और बनना है तो रास्ता ये NEET है, और NEET के रास्ते के लिए आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी बहुत ही ज़्यादा क्लियर कट कंसेप्चुअल क्लैरिटी होना चाहिए। सो हेलो बच्चों,
आज 71 डेज का वीडियो है।
और धीरे धीरे एक एक दिन कम होता जा रहा है, बट मुझे उम्मीद है कि एक एक दिन आपको स्ट्रांग बनाता होगा इस टाइम। हर दिन आप एक नए चैप्टर के साथ, एक नए हेडिंग, सब हेडिंग के साथ आगे बढ़ रहे होगे, कॉन्फिडेंस आपका बूस्ट कर रहा होगा। हाँ, ये मैं मानता हूँ थोड़ी नर्वसनेस बढ़ती है जैसे जैसे हम क्लोज जाते हैं, उसी के लिए मैं आता हूँ सेवन पी एम पे रोज़ आपके लिए कि आपकी टेंशन दूर हो। थोड़ा बहुत मैं आपको टिप्स और कुछ ट्रिक्स दे दूँ सो that आपके Preparation में हेल्प करे ये। And the best part of this series is पाँच दस मिनट का होता है और मैं कुछ कुछ कई कई बार केस स्टडी लेके आता हूँ। तो आज मैं लेके आया हूँ कि, अ, NEET में किन बच्चों का सिलेक्शन होता है, और इस पे मैं डिटेल केस स्टडी के साथ बताऊंगा, छोटे मोटे एग्जाम्पल्स भी दूंगा, कुछ इंटरव्यूज़ भी आपको दिखाऊंगा, अ, जो इंटरव्यू मेरे इस चैनल पे ही है। तो आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट होगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बार-बार कहता हूँ, अगर उम्मीद, अगर आप किसी को शेयर कर सकते हैं अपने सोशल मीडिया वगैरह पे, फेसबुक वगैरह पे, पेरेंट अगर हैं तो अच्छी बात होगी, because थोड़ा स्प्रेड होता है। और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अगर संभव हो सके तो कमेंट भी करिएगा आप किस कैटेगरी में आते हैं। तीन टाइप की कैटेगरी, अ, स्टूडेंट के साथ हम लोग को देखने को मिलती है, क्योंकि हम लोग इतने सालों से यही काम करते हैं, ब्रेड एंड बटर भी अपना यही है, स्टूडेंट ही हैं, तो इनके साथ लगे रहने से आइडिया लग जाता है। तीन टाइप इसलिए बोल रहा हूँ कि आप भी इन्हीं तीन में आते होंगे। एक तो होते हैं वो सुपर बच्चे जो पहली बारी में 680, 690, 650, 620, 610 लेके आ जाते हैं, ट्वेल्थ के साथ उनका सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन ऐसे बच्चे डे वन से क्लियर होते हैं। ऐसे बच्चों को हमें देख के लगता है यार इसका सिलेक्शन तो होना ही है, no one can stop it, self motivated होते हैं, पेरेंट बहुत बैक करते हैं उन बच्चों को, कुछ कुछ को नहीं भी करते हैं, वो अंदर से ही होते हैं, लेकिन ऐसे बहुत कम होते हैं। लेकिन काफ़ी हद तक सपोर्ट सिस्टम बड़ा तगड़ा होता है एजुकेशन का, अच्छी एजुकेशन हो रही होती है, अच्छे स्कूल से पढ़ रहे होते हैं वो, शुरू से ही उनके कॉन्सेप्ट को क्लियर किया जाता है, may be by teacher, may be by tuition and extra classes या पेरेंट खुद। तो ऐसे बच्चे होते हैं, इनको देख के लगता है कि यार इनका सिलेक्शन तो कोई रोक नहीं सकता, पहली बारी में होगा, और बच्चा निकाल भी लेता है। टॉपर भी इस कैटेगरी में आते हैं। दूसरा एक बच्चा होता है जो थोड़ा मीडियोकर कैटेगरी में आता है, ब्रेन से शार्प होता है, बट सुविधाओं की कमी की वजह से, स्कूल अच्छे ना होने की वजह से, कई बार छोटे शहरों में रहने की वजह से माहौल ना होना, या माहौल है तो सराउंडिंग में अच्छे बच्चे नहीं हैं, टीचर नहीं है उस क्वालिटी के, तो ऐसे बच्चे की कैटेगरी टू होती है।
इनकी भी, इनका एग्जाम्पल मैं दूंगा आपको। एक होता है जो ऐसे बच्चे होते हैं, तो एक तीसरी कैटेगरी ऐसी होती है जहाँ पे बच्चा मेहनती बहुत होता है, शार्प उतना नहीं होता, लेबोरियस होता है, खूब मेहनत करता है। इनफैक्ट तीनों कैटेगरी में सबसे अच्छा और ओबीडियंट बच्चा most of the time, most of the cases में, मोस्ट ऑफ द परसेंटेज में इसी तीसरी कैटेगरी का होता है, जो लेबोरियस होता है, बहुत मेहनत करता है, कुछ भी काम दे दो करके आएगा, ओबीडियंट होगा, बहुत सभ्य बच्चा होगा, मेहनती होगा, लेकिन थोड़ा सा because of you know any reason उसकी जो शार्पनेस है वो बहुत तेज नहीं है, पढ़ने के बाद भी रिजल्ट नहीं आता, लगा हुआ घसीटता रहता, घसीटता रहता, रिजल्ट नहीं आता। अब सोचोगे सिलेक्शन किसका होता है इन तीनों में से? पहले वाली कैटेगरी का बिंदास सिलेक्शन होता है, दूसरे वाली कैटेगरी का सिलेक्शन होता है, तीसरी वाली कैटेगरी का भी सिलेक्शन होता है। तो फिर डिफरेंस क्यों? फिर इतने बच्चे रह कैसे जाते हैं? सब में एक कॉमन होता है, पहले में तो नहीं, क्योंकि पहला वाला जो बच्चा है वो तो आपको पता ही है पहली बार में निकलेगा। जो दूसरा तीसरा कैटेगरी का बच्चा होता है उनमें जितने भी बच्चों के सिलेक्शन होते हैं उनमें कई कई अच्छी बातें होती हैं जो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलो एक एक करके मैं पहली कैटेगरी के बच्चों के बारे में बात बता दूं, कैसे और कौन वो बच्चे होते हैं। पहली कैटेगरी के जो बहुत शार्प बच्चे होते हैं, ब्रिलियंट बच्चे जिनको हम कहते हैं, क्लास का टॉपर होता है वो बच्चा। ऐसे बच्चे अगर आप देखो तो they are very very serious in their classroom. Classroom में उनकी जो एकाग्रता होती है, you know, जो कॉन्फिडेंस होता है, जो कॉन्सेंट्रेशन होता है towards the teacher, that is really best. बहुत ज़्यादा आलतू फालतू की चीज़ें नहीं करते, बहुत ज़्यादा ड्रीम नहीं करते, सीधा टू द पॉइंट मस्ती भी करते हैं, लेकिन पढ़ाई के टाइम में पूरी तरह पढ़ते हैं वो। कंसंट्रेशन उनका बेस्ट होता है, फोकस्ड होते हैं, दस तरह की बातें नहीं सोचते, नेगेटिव नहीं होते हैं। तो ऐसे बच्चे डे वन पे हमें पता होता है इनका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और उनका फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग होता है। उन्हें छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स के लिए लड़ना नहीं पड़ता, they already know and they are very sharp by their mind also. Second आ जाते हैं मीडियोकर। सेकंड और थर्ड पे मैं लंबी बात करूंगा। सेकंड, मेरे पास एक स्टूडेंट थी जो अभी मौलाना आज़ाद MedicalCollege में पढ़ रही है। I hope ये वीडियो अगर वो देखेगी तो बताएगी। See her name is Shireen, Shireen Ahmed नाम था उसका। And in 2017 she scored 477 marks. मैं उसका थंबनेल भी पीछे लगा दूंगा क्योंकि इंटरव्यू का वीडियो है। In 2017 she scored 477 marks. उसने Delhi जामिया से स्कूलिंग की थी। uh, 2018 में 497 मार्क्स, यानी बढ़े उसके सिर्फ 20 नंबर एक साल में। फिर उसके बाद 2019 में सिर्फ और सिर्फ उसके बच्चे के बढ़े फिर 10 नंबर, यानी दो सालों में सिर्फ 20-30 नंबर बढ़े। फिर 2019 से 2020 में उसके नंबर बढ़ गए 35 और, यानी 542 हो गए। उसके बाद 2021 में उसके नंबर 51 और बढ़े, 51 और बढ़ गए,
593।
उसके बाद 2021 में मेरे पास आई वो बच्ची बहुत उम्मीदों के साथ छठवें अटेम्प्ट के लिए, Dehradun में AviralClasses जहाँ पे मैं हूँ, जो मेरा इंस्टीट्यूट है, 2021 में वो यहाँ पे आई, उसे रैंक इनरिचमेंट बैच दिया हमने, एक रैंक इनरिचमेंट हमने बनाया था और वो बच्ची के जो मार्क्स बढ़े वो बढ़ गए सेवेंटी फाइव मार्क्स और उसके मार्क्स आ गए सिक्स सिक्सटी एट और वो Delhi कोटा से उस बच्चे को मौलाना आज़ाद पहले ही राउंड में मिल गया। तो ये कहानी है Shireen Ahmed की, जिसका इंटरव्यू भी यहाँ पे, और उसे मीडियोकर बोलूँगा बट हार्ड वर्किंग बोलूँगा। उसके अंदर कॉन्फिडेंस, पेशेंस, सिक्स अटेम्प्ट का पेशेंस रखना केवल बच्चे के बस की बात नहीं होती, पेरेंट के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इस पर डिबेट कई लोग कर सकते हैं कि क्या सिक्स अटेम्प्ट देना चाहिए, क्या हमने लाइफ के सिक्स इयर्स they के हम उस मुकाम पे पहुंच पाएंगे। तो मेरा पर्सनल मानना है मैं बिल्कुल भी नहीं देता छः अटेम्प्ट। इनफैक्ट मैं अपने बच्चे का, अगर मेरे बच्चे को देना हो तो मैं कतई अलाउ नहीं करूँगा। लेकिन अगर पैसा नहीं हो डॉक्टर बनना, सेवा करना और MBBS करना है तो गलत बिल्कुल नहीं ठहराया जा सकता, क्योंकि अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से MBBS करना चाहते हो और अंदर एक जज्बा है बचपन से और कोई दूसरी चीज़ ही नहीं सोची अपने बारे में, सिर्फ यही सोचा है डॉक्टर बनना है, तो बिल्कुल ये संभव है और करना चाहिए, बिल्कुल भी गलत नहीं है। तो ये उस बच्चे की कहानी है। हाँ, ये बात है, बहुत मेहनती बच्ची थी, आखिरी टाइम में बहुत कंसंट्रेशन था उस बच्चे में, and now she got one of the best college in India and her future is definitely secured now. तीसरा होता है, आपने बहुत सारी कहानी पढ़ी होगी, 120 से लेके 650 तक पहुंचना, कोई you know बहुत नीचे से एकदम ऊपर चला गया, घसीट घसीट के, मैं जिसे थोड़ा सा मजाक में बोला हूँ, ऐसा ऐसा काफ़ी हद तक कई बार रूरल बैकग्राउंड के बच्चों के साथ होता है कि वो मेहनती बहुत होते हैं। या इवन मेरे पास जो हिंदी का बैच है, they are very hard working and they are also increasing a bit by bit. Shireen में ये था कि उसने पहले अटेम्प्ट में 477 लिया, that is something very good marks. वो टॉप एक लाख के आसपास थी मान लो उस टाइम, उस, उस 2017 में। बट जो बच्चा सौ डेढ़ सौ लेके आ रहा है और फिर वो घसीट घसीट के आगे बढ़ रहा है, यानी उसका पहला ही लेवल जो Preparation का था बहुत नीचे था, एंड then he और सी is increasing. इसे मैं इस कैटेगरी में रखता हूँ कि जो बहुत ज़्यादा शार्प भी नहीं है शुरू में। Sharpness doesn't mean that your I Q level, sharpness मैं रिलेट कर रहा हूँ आपकी पढ़ाई से, आपके पिछले एक्सपीरियंसेस के साथ। उस बच्चे को, उस बच्चे को अगर धीरे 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 आप देख रहे हो, मेरे पास ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं बट उनका कोई खास इंटरव्यू नहीं किया क्योंकि वो मार्जिनली सेलेक्ट हुए।
Shireen का इसलिए इंटरव्यू किया क्योंकि इसने मौलाना आज़ाद स्कोर किया, सिक्स सिक्सटी एट ले आई और छठवां ड्रॉप था and she was very emotionally connected. So उस केस में हमने इसके साथ इंटरव्यू किया था और मुझे सारे केसेस याद है क्योंकि मैंने उसको पढ़ाया था। बट मेरे इंस्टीट्यूट में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो तीन साल चार साल ड्रॉप करके पहले साल 120, फिर 200, फिर सीधे 500, फिर सीधे 620, इस तरह लेके आए। कुछ बीएससी करके लाए, कुछ बीएससी करते हुए आए, कुछ बीएमएस करके आए। एक लड़का वेटनरी में कर रहा था लास्ट ईयर, वो निकला। तो ये बच्चे जो 100-200 से आगे बढ़े हों, एक बच्चा दून में पढ़ रहा है जिसकी फ़ोटो कुछ महीने पहले लगाई थी मैंने, तो ऐसे घसीट घसीट के जो निकलते हैं इनका भी सिलेक्शन हो सकता है। बट प्रॉब्लम यह है, दिमाग में केवल एक ही चीज़ होना चाहिए कि आपको डॉक्टर बनना है और बनना है तो रास्ता ये NEET है, और NEET के रास्ते के लिए आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी बहुत ही ज़्यादा क्लियर कट कंसेप्चुअल क्लैरिटी होना चाहिए, मेहनत करना चाहिए, डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए, नेगेटिविटी नहीं होना चाहिए। रमेश, दिनेश, सुरेश, अंजना, संजना पता नहीं क्या क्या बोल रही हैं, नेगेटिविटी वगैरह, वो सब आपको नहीं सुनना है। दोस्ती केवल इंस्टीट्यूट तक, उसके बाद नहीं। सोशल मीडिया से दूरी, टीचर का विश्वास, टेस्ट देना, रेगुलर क्लास में रहना, माता पिता की बात मानना, टीचर की बात मानना, आगे बढ़ते रहना, गलतियों को एक्सेप्ट करना, एडमिट करना अपने मिस्टेक, और फिर टेस्ट में उसको दूर करना, ये सारे प्रोसेस हैं। I hope अगर इस प्रोसेस से आप आगे जाओगे तो दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं पाएगी।